अस्ट्रेलिया स्टडी वीजा को लेकर कई तरह की बातें आज की वीडियो के जरीया आपके साथ शेयर करेंगे क्योंकि बहुत अच्छा वीजा सक्सेस रेट इस समय पर देखने को मिल रहा है कैसी प्रोफाइल्स पर वीजा आ रहे हैं ये भी डिसकस करेंगे किन स्टूडेंट्स को देरी बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए जुलाई इंटेक की अगर हम बात करें टाइम बीच में कम है फॉर्मालिटी बहुत ज़ादा रहती हैं उस्ट्रेलिया स्टडी वीजा अप्लाई करने के लिए तो आज की वीडियो में ये धेर सारी इंफोमेशन आपके साथ हम जरूर शेयर करेंगे ताकि आपको पहले तो ये पता चल सके कि वीजा ट्रेंट क्या चल रहा है किस तरह की प्रोफाइल्स पर ज़ादा वीजा आप देखे जा रहे हैं और आपने किस धंग से अप्लाई करना है ताकि बिल्कुल सही तरह से अप्लाई करें और अपना वीजा हसल करें स्वागत है आप सभी का मैं हूँ हर जोतकौर और डिटेल में ये पूरी इंफोमेशन आपके साथ शेयर करेंगे नविगेटर्स ओवर सीज से वीजा एक्सपर्ट मिसिस वीना गोईल मैं हमारे साथ हैं बहुत बहुत स्वागत है मैं नमश्कार तो मैं जरूर पहले तो ये बताईए कि अब जैसे की ऐस्ट्रेलिया स्टडी वीजा के हम देख रहे हैं कई स्टूडेंट्स की वीजा अप्रूवल आ चुकी है अच्छी न्यूस हम इसे मान सकते हैं आप प्रोफाइल वाइस भी जरूर स्टूडेंट्स को गाइड कीजेगा ये कैसी प्रोफाइल थी और कैसी ऑप्शन के साथ ये आगे बड़े कैसे कोर्सेंज में वीजा सक्सेस रिट जादा देखा जा रहा है हर जो बच्चों के प्रोफाइल ठीक है जिनका कोई ज्यादा गया अपनी हर बार में खल हर वीडियो में बता रहे हैं वो उनके वीजा में कोई प्राबलम नहीं और जो पीछे वीजा रोके हुए थे वो क्या रहेगा है तो अगर 60-70% तक वीजा सक्सेस रेट जा रहा है मोर दन 50% तो वह एक अच्छा सक्सेस रेट मानना चाहिए और अभी मतलब पिछले कुछ दिनों से काफे मोमेंट शुरू हो गई है और यह माना जा रहा है कि में में तो बहुत अच्छे वीजा निकलेंग और यह जो है निउस पेपर है जो अस्टेलिया का वहीं से यह निउस हमने क्लेक्ट की है कि में कि आज ही हमारे पास वो निउस आई है कि में का वीजा सक्सेस रेट बहुत अच्छा होने वाला है और उसके बाद में में तो यह जो अभी फाइलें रुकी हुई है उनके आ अभी अप्रिल खत्म होने वाला है लेकिन जुलाई के बाद वीजा जो है क्योंकि एक इंटेग खराब हो चुका है बच्चों का मैक्सिमम तो अब जो उमीद है कि आने वाला टाइम जो इन्होंने कोटा है या जो भी अब काफी अच्छा वीजा देंगे तो इसलिए अस् 5.5 बैंड या 6 बैंड इच डिपेंड करता है यूनिवर्स्टी और कॉलेजिस पर हाँ वेट में वीजा कम आता है डिपलोमा कॉर्सेज में तो कोशिश करें आप की डिगरी कॉर्सेज में ही लगाएं और परसंटेज जैसे अगर आपके स्टीट बोर्ड के हैं तो यूकि जब वीजा आना है बैचुलर्या मांस्टर्स में आना तो कॉलेजिस भी आपको ले सकते हैं और अगर क्योंकि यूनिवर्स्टी इस का अगर आपका प्रोफाइल बहुत अच्छा है जीटी में बहुत तंग करते हैं तो आप कॉलेजिस की तरफ भी जा सकते हैं क्य सारी उनिवर्स्टी आज भी हमारी उनसे डिटेल में बात हुई है और अगर बिजनसमेन है तो फिर वो जी एश्टी के फॉर्म जरूर मांगते हैं कि आपका जी एश्टी अप्लाई हो और आपके बिजनस के सारे प्रूफ हो सर्वेस वालों से तो खली फॉर्म 16 चाहिए और इंकम टेक्स रिटरंस ही हैं इंकम टेक्स रिटरंस लाज्ट टू यर्स के आप दे सकते हैं लेकिन एक साथ ना भरी हो यह चीज़ का भियान रखें तो वीजा आने के बहुत संभावना है क्योंकि आप देखे 60-70% इस तेम रिजल जा रहे हैं जो कि हम इस तेम अच्छा म स्ट्रेट के लिए और स्टूडेंट्स इनहीं कई बार ऐसे लगते हैं यह चोटी चोटी बाते हैं लेकिन यही चोटी चोटी बाते हैं आपका वीजा अप्रूवल के लिए बहुत ही खास रहती हैं और इंफोमेशन भी अगर आपको चाहिए तो जरूर जो नंबर ताकि आप अगर जुलाई इंटेक के लिए अप्लाई करना चाहरे हैं तो सही धंग से और सही ओप्शन के साथ ही आगे बढ़ें और आप जरूर अपना अस्ट्रेलिया का स्टेडी वीजा ताइमली हासिल कर सकें बहुत बहुत थैंक्स मैं यह डिटेल में आपने हो चुके हैं स्टूडेंट्स के लिए काफी पॉजिटिव गुड न्यूज हम इसे मान सकते हैं और कोई सलाच आईए हो तो आप नेविगेटर्स ओवरसीज के ओफिस भी विजिट कर सकते हैं अपने डॉक्मेंट्स अपने साथ जरूर लेकर आईएगा ताकि इसमें ये पूरी information share करने के लिए आगे भी हम इसी तरह से student के लिए और informative वीडियो लेकर आते रहेंगे फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त thank you so much thank you